नमस्कार, आप देख रहे हैं janmat ki pukar. आज की बड़ी खबर दिल्ली की राजनीति से। दिल्ली भाजपा के मंत्री और नई दिल्ली से सांसद बांसुरी स्वराज ने आम आदमी पार्टी और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर तीखा हमला बोला है। सांसद बांसुरी स्वराज ने कहा है कि पिछले कुछ दिनों में दिल्ली में केजरीवाल और उनके विधायकों की पदयात्राओं के दौरान जनता का विरोध खुलकर सामने आ रहा है। उन्होंने बताया कि विरोध प्रदर्शनों में नारेबाजी और काले कपड़ों का इस्तेमाल आम हो गया है, जो जनता की नाराजगी का संकेत है। सांसद बांसुरी स्वराज ने आरोप लगाया कि आम आदमी पार्टी के नेताओं को जो विरोध झेलना पड़ रहा है, वह अरविंद केजरीवाल और उनके अट्ठावन विधायकों की भारी एंटी इनकम्बेंसी का परिणाम है।
आदरणीय बड़े भाई प्रवीण शंकर कपूर जी, आदरणीय राघव मंडल जी, यहाँ पर उपस्थित मीडिया के सभी बंधुगण, आपके माध्यम से जनता तक एक बहुत महत्वपूर्ण बात पहुंचाना चाहती हूँ। पिछले दिनों से दिल्ली की जनता के जन आक्रोश की अभिव्यक्ति आपको माननीय केजरीवाल जी पर, आम आदमी पार्टी के विभिन्न विधायकों पर, उनके मंत्रियों पर, उनकी पदयात्राओं में काले झंडे और नारेबाजी के थ्रू दिखने को मिलेगी। ये जो जनता का आक्रोश है, इसकी अभिव्यक्ति की सीधी सीधी वजह है निष्कर्मता आम आदमी पार्टी सरकार की। एक दशक से यहां पर सत्ता तो जरूर भोग रही है आम आदमी पार्टी की सरकार, लेकिन ना माननीय केजरीवाल जी, ना उनका कोई विधायक, ना माननीय मुख्यमंत्री आतिशी जी, ना आम आदमी पार्टी यहां पर जनता के लिए कुछ कर कर राजी हैं। चुनाव हुआ, जनता ने अपना जनादेश उनको दिया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ? सारे के सारे विधायक जनता के बीच में से लुप्त हो गए, गायब हो गए। दिल्ली की अगर आप हालत देखें, आजकल तो त्योहार आने वाले हैं, लेकिन दिल्ली का एक भी त्योहार आपको त्योहार जैसा नहीं दिखेगा। मई से लेकर और अब अक्टूबर आ गई है, मैं खुद अपने अनुभव से बोल रही हूं, दिल्ली में पानी की, पीने के पानी की ऐसी किल्लत है, कॉन्स्टिट्यूएंसी के अलग-अलग लोग अभी भी पानी के टैंकर के लिए त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहे हैं। दो बूंद पानी के लिए दिल्ली तरसती है गर्मी में, लेकिन वही जैसे ही वर्षा ऋतु आती है तो दिल्ली डूब जाती है। आजकल आपने भी देखा है सड़कों की क्या खस्ता हालत हो रखी है, इतना ज्यादा ट्रैफिक जाम हो रखा है। दिल्ली में त्योहार के नाम पर भी दिल्ली बेहाल हो रखी है।
दिल्ली की अगर आप आर्थिक व्यवस्था देखें तो दिल्ली का जो बजट है तो उसमें सात हजार करोड़ रुपए का डेफिसिट आम आदमी पार्टी की सरकार ने 31 साल में पहली बार लाकर खड़ा कर दिया है। दिल्ली में अस्पतालों की मरम्मत, नया कोर्ट प्रेमिसेस या किसी भी प्रकार के बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में आप आगे प्रगति कर ही नहीं सकते, क्योंकि माननीय आतिशी जी जो न केवल दिल्ली की मुख्यमंत्री है लेकिन दिल्ली की वित्त मंत्री भी हैं, उन्होंने बजट में इसका प्रावधान ही नहीं करा। इस सब के चलते ये स्वाभाविक है कि जनता अब ये जो विधायक और माननीय केजरीवाल जी आगामी चुनाव को चलते चुनावी जुमलों के तौर पर अलग-अलग पदयात्राएं निकालने का प्रयास कर रहे हैं, स्वाभाविक सी बात है कि इस पे जनता अपना आक्रोश जरूर निकालेगी। लेकिन आपको मैं इतना जरूर बता दूं कि भाजपा बहुत ही सकारात्मक राजनीति में विश्वास रखती है। ये दोषारोपण जो आम आदमी पार्टी के विधायक और उनके मंत्री कर रहे हैं ये सरासर बेबुनियाद है। ये केवल इसलिए दोषारोपण कर रहे हैं क्योंकि अपनी अफस-, असफलताओं पर आवरण डालने का प्रयास कर रहे हैं। हमारे आदरणीय अध्यक्ष श्री वीरेंद्र सचदेवा जी की एक डुबकी से आम आदमी पार्टी की सरकार डोलने लगी है। एक डुबकी यमुना जी में भाजपाइयों ने ली और आम आदमी पार्टी की सरकार डूबने लगी। क्यों? क्योंकि बड़े-बड़े दावे तो करे कि यमुना जी की सफाई करेंगे, लेकिन एक दशक में म-, यमुना जी उतनी ही क्या उससे ज्यादा मलिन हो गई हैं। अभी भी देखिए, वीरेंद्र सचदेवा जी ने एक डुबकी ली और उनको जाकर आरएमएल में चेकअप करवाना पड़ रहा है। उन माताओं और बहनों की क्या हालत होगी जो छठ में जाकर वहां पर छठ मैया के पूजन के लिए यमुना जी में डुबकी लगाएंगी। ये नौटंकी नहीं है, जैसा आज अलग-अलग प्रेस वार्ताओं में आम आदमी पार्टी के लीडर्स ने अलेज करा है। सर, ये नौटंकी नहीं है, आपके माध्यम से स्पष्ट करना चाहूंगी। भाजपा के शीर्ष नेतृत्व और एक-एक कर्मठ कार्यकर्ता की कथनी और करनी में अंतर नहीं है। हमने तो यमुना जी को साफ करने का संकल्प लेते हुए वो डुबकी लगाई थी और ये संकल्प कर दी है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में जैसे ही भाजपा की चुनाव भाजपा की सरकार का चयन होगा तो आते ही हम यहां पर यमुना ट्राइब्यूनल का गठन जरूर करेंगे।
इतना ज़रूर कहूंगी कि दिल्ली अभी भी अरविंद केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी की सरकार के टूटे हुए वादों का दंश सह रही है। दिल्ली आम आदमी पार्टी के सरकार के को अपना ये जन आक्रोश व्यक्त करते हुए कह रही है कि दिल्ली अब बहाने नहीं बदलाव चाहती है, प्रचार नहीं परिणाम चाहती है। और इसीलिए आप देखिएगा आने वाले विधानसभा के चुनाव में दिल्ली प्रगति के पथ पर तभी अग्रसर होगी जब यहां पर भी भाजपा की डबल इंजन की सरकार का जलवा होगा। धन्यवाद। सरासर बेबुनियाद आरोप है। ये अपनी असफलता पे एक आवरण चढ़ाने के लिए उन्होंने एक बासी पैतरा दोबारा इस्तेमाल करा है। आपको याद होगा जब भी दिल्ली में चुनाव आने होते हैं तो ये एलिगेशन जरूर उभर कर आता है कि माननीय अरविंद केजरीवाल जी पे किसी ना किसी प्रकार का अटैक हुआ। लेकिन दिल्ली अब बहुत समझदार है, दिल्ली का मतदाता बहुत ज़्यादा समझदार है कि बासी पैतरे अब चलेंगे नहीं। मैंने आपको कहा ना, दिल्ली जानती है कि बिजली, पानी, सड़क, सीवेर और ड्रेनेज ऐसी जैसी जो मूल सुविधाएं हैं ये पूर्ण तरह केवल और केवल आम आदमी पार्टी की सरकार के अधिकार क्षेत्र में आती हैं। और दिल्ली की जनता अब ये सवाल पूछ रही है कि पूरी की पूरी व्यवस्था, चाहे वो बिजली की हो, सड़क की हो, पानी की हो, सीवेज की हो, ड्रेनेज की हो, या फिर दिल्ली की आर्थिक व्यवस्था, ये चरमरा क्यों रही है? और आप देखिएगा दिल्ली अब बदलाव चाहती है, बहाने नहीं।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।